हिंदी के इस वर्ग में आप लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए सुमंगल सुप्रभात। MODERN STUDY CENTRE के हिंदी वर्ग में मैं जनार्दन चौधरी, अध्यक्ष हिंदी विभाग, के एस आर कॉलेज सरायरंजन, आप लोगों से मुखातिब हैं। और फिर आज कर्वक के दूसरे व्याख्यान पर विचार विमर्श करेंगे। इस पाठ में हम वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर पर चर्चा करेंगे और फिर दीर्घोत्तरीय और लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर पर भी विचार करेंगे। आप यहाँ पर देख रहे हैं, पहले व्याख्यान में आपने जायसी के विषय में जान लिया, कर्वक में के विषय में जाना, उसी को वस्तुनिष्ठ के आधार पर अभी समझना है, क्योंकि परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर किए जाते हैं, लघुत्तरीय पूछे जाते हैं, दीर्घोत्तरीय पूछे जाते हैं, सबों को अलग-अलग ढंग से पूछा जाता है। तो आपकी सुविधा के लिए हमने अभ्यास के लिए दूसरा व्याख्यान शुरू किया है। इसमें आप देखें जायसी का पूरा नाम क्या है। चार ऑप्शन दिया गया है, मलिक मोहम्मद, खलीक मोहम्मद, सैयद मोहम्मद, अशरफ मोहम्मद। आप यहाँ पर पढ़ते हैं मलिक मोहम्मद जायसी, इसीलिए बिल्कुल सही होगा ए। पूरा नाम इनका होगा मलिक मोहम्मद, और जायसी तो ऊपर दिया हुआ है ही। मलिक मोहम्मद जायसी जो हम पढ़ते हैं इसमें असली नाम मलिक मोहम्मद ही है। जायसी इन्होंने अपना उपनाम रख लिया, जायस प्रदेश के थे इसीलिए उन्होंने अपना नाम जायसी रखा। जायसी का जन्म कहाँ हुआ था? यहाँ पर आप देख रहे हैं अवध, मथुरा, जायस, काशी। जायसी नाम से ही स्पष्ट है ये इन्होंने अपना नाम जायस के आधार पर जायसी रखा, अर्थात जायस इसका सही होगा, अर्थात सी इसका सही होगा। जायस एक प्रदेश का नाम है। कब्र अमेठी के पास जायस एक प्रदेश का नाम है, क्षेत्र का नाम है। उस क्षेत्र के नाम पर उन्होंने अपना नाम रख लिया, अतः इसका सही उत्तर सी होगा। जायसी किस काल के कवि थे? आपको पहले व्याख्यान में बता दिया गया कि भक्ति काल में जो चार शाखाएं हैं इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं, मुख्य रूप से दो शाखा, सगुन और निर्गुण। सगुन में दो और निर्गुण में भी दो। सगुन में राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति शाखा, निर्गुण में भी दो है, प्रेमाश्रय शाखा और ज्ञानाश्रय शाखा। तो जायसी निर्गुण प्रेमाश्रय शाखा के कवि माने जाएंगे। जायसी की रचना कौन सी नहीं है, ऐसा भी प्रश्न का मोड हो सकता है। सामान्य तौर पर तो कौन है पूछा जाता है, लेकिन कभी-कभी नहीं है यह भी पूछ दिया जाता है। आप देख रहे हैं कि विनय पत्रिका, पद्मावत, अखराबट और आखिरी कलाम दिया गया है, जिसमें तीन रचनाएं जायसी की है। पद्मावत, अखराबट और आखिरी कलाम तो जायसी की ही रचना है, एक रचना विनय पत्रिका नहीं है। अतः इसका सही उत्तर ए हो जाएगा। जायसी की सर्वश्रेष्ठ रचना कौन सी है? यहाँ पर जायसी की चारों रचनाओं का नाम दिया गया। इसके चा, इन चारों रचनाओं के कवि जायसी हैं, जिसमें सर्वश्रेष्ठ रचना पद्मावत मानी जाती है। अतः इसका उत्तर ए सही होगा। पद्मावत की भाषा का नाम क्या है? आपको दिया गया है अवधी, ब्रजभाषा, मंडियाली, कन्नौजी। यहाँ पर आपको पहले भी बताया गया है कि पद्मावत की भाषा अवधी है, तो आपको पूछा जाता है पद्मावत की भाषा का नाम, तो अवधी, अर्थात ए सही होगा। यदि इसके एवज में आपको ये कहा जाता है कि जायसी की भाषा कौन है, उसका भी उत्तर अवधी ही होगा। जायसी के चेहरे पर किसका दाग था? आपको ऑप्शन में दिया गया है चेचक, घाव, तिल, कटने। चेचक का दाग था जायसी के चेहरे पर, अतः उत्तर ए सही होगा। जायसी किस रंग के थे? तो काले रंग के थे, इसीलिए बी सही होगा। करवक के कवि का नाम क्या है? अभी आप पढ़ रहे हैं, करवक के कवि का नाम जायसी, इसीलिए उत्तर सही होगा ए। प्रेम के पीर का कवि किसे कहा गया है? कबीर, तुलसी, सूर, जायसी। सूफी काव्य प्रेम काव्य माना जाता है। क्योंकि मलिक मोहम्मद जायसी सूफी कवि थे, इसीलिए मलिक मोहम्मद जायसी को प्रेम की पीर का कवि कहा गया है, इसीलिए सही होगा इसका डी। जायसी ने प्रेम कथा को कैसे जोड़ा है? रक्त की लय से, श्रद्धा से, भक्ति से, प्रेम से। आप यहाँ पर देखेंगे रक्त के लय से सही होगा, अर्थात ए इसका सही उत्तर होगा। जायसी किस लिए कुरूप थे? कुरूप होने का कारण आपको चार दिया गया है, नाक के कारण, आंख के कारण, और फिर आगे आप देखेंगे पैर के कारण, हाथ के कारण। इसका सही उत्तर होगा आंख के कारण जायसी कुरूप थे, अतः इसका उत्तर बी सही होगा। जायसी ने स्वयं को क्या कहा है? एक आंख वाला, दो आंख वाला, एक कान वाला, दो कान वाला। आप अभी तुरंत आपने देखा है कि जायसी आंख के कारण कुरूप थे, अर्थात उन्हें एक ही आंख थी, एक आंख फूटी हुई थी, अतः एक आंख वाला सही होगा, अर्थात ए इसका सही उत्तर है। आम में गंध कब होती है? अर्थात आम सुगंधित कब हो जाता है? फल लगने पर, फल के पक जाने पर, पल्लव निकलने पर, मंजरी लगने पर। यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि कभी-कभी आपको लगेगा कि एक से अधिक उत्तर सही है, लेकिन वहाँ पर ध्यान रखना होगा कि आपकी किताब में किस बात की चर्चा की गई है। किताब के आधार पर उत्तर आपको चुनना होगा। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं फल के पक जाने पर भी आम सुगंधित होता है, लेकिन यह उत्तर सही नहीं है। आपको मंजरी की बात की गई है, डाब की बात की गई है, इसीलिए इसका उत्तर मंजरी लगने पर सही होगा, अर्थात डी सही होगा। विधाता ने समुद्र में कौन दोष दिया है? बड़ा बनाया है, गहरा बनाया है, पानी खारा बनाया है, लहरदार बनाया है। ये चार ऑप्शन है। अब आपको देखना है कि सही कौन है, किस बात की चर्चा आपके पाठ में की गई है। तो सी इसका सही उत्तर होगा, पानी को खारा बनाया है। अब आगे है, सुमेरु पर्वत कहाँ है? आकाश में, धरती पर, पाताल में, कहीं नहीं। आपको चार आकाश, कंचन गिरि भाल लाग आकाशा आपने पढ़ा है, अर्थात आकाश में है, अर्थात ए सही होगा। आंख, एक आंख कैसी होती है? दर्पण जैसी, पानी जैसी, शीशा जैसी, मोती जैसी। चार आपको ऑप्शन दिया है, सब लगता होगा सही है, लेकिन आपके पाठ में जो बात आई है उसके आधार पर उत्तर सही चुनेंगे। दर्पण की चर्चा आई है, अतः ए सही होगा। जायसी ने प्रेम कथा को कैसे धोया? पानी, दूध, अमृत, अश्रु। अश्रु से उसने धोकर प्रेम कथा को पवित्र बनाया। तो इसका उत्तर होगा डी। जायसी ने कविता क्यों लिखी? आपको उत्तर दिया गया है जगत में पहचान के लिए, धन कमाने के लिए, पद पाने के लिए, राजा को खुश करने के लिए। आपने पढ़ा है करबक में जगत मह चिन्हा, जगत में पहचान के लिए। तो यहां पर इसका उत्तर सही होगा जगत में पहचान के लिए, अर्थात ए होगा। संसार में कौन पुरुष धन्य है? कीर्तिमान पुरुष धन्य है। कीर्तिवान पुरुष, धन्यवह पुरुष, कीरत जासु को आपने पढ़ा है, आपको दिया गया है ऑप्शन कीर्तिवान, धनवान, विद्वान, बलवान। संसार में पुरुष धन्य बहुत लोग सबको मान लेंगे, लेकिन आपको सबको नहीं मानना है। आपकी किताब में जिस आधार पर धन्यवान कहा गया है, धन्य कहा गया है, उस आधार पर उत्तर देना है, अर्थात कीर्तिवान, अर्थात ए। जायसी के पिता का नाम क्या था? मलिक शेख ममरेज, शेख मोहिद्दी, शेख चिश्ती, जहांगीर। ममरेज इसके पिता का नाम था, मलिक शेख ममरेज, ए सही होगा। जायसी किस राज्य के थे? बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात। चार राज्यों को ऑप्शन में दिया गया है। आपको शुरू में ही बताया गया कि ये कब्र अमेठी अर्थात उत्तर प्रदेश के थे। सही उत्तर होगा उत्तर प्रदेश, अर्थात बी। रत्नसेन किस ग्रंथ का पात्र है? अब यहां पर देख लीजिए, उत्तर में दिया गया अखरावट, आखिरी कलाम, चित्ररेखा, पद्मावत। सही उत्तर होगा पद्मावत, अर्थात डी होगा। जायसी किस धर्म को मानते थे? हिंदू, ईसाई, सूफी, इस्लाम। यहां पर आपको देखना होगा कि सूफी और इस्लाम लगभग मिलता जुलता है। जो इस्लाम होता है वह सूफी होता है, जो सूफी होता है वह इस्लामी होता है। लेकिन आपकी किताब में क्या है उसके अनुकूल आपको उत्तर देना है। तो जायसी सूफी के रूप में प्रसिद्ध रहे हैं, सूफी फकीर के रूप में, सूफी संत के रूप में, सूफी कवि के रूप में इनके गुरु भी वैसे ही रहे हैं। अतः इसका सही उत्तर सी होगा।
जायसी ने किस भाषा में रचना की? आपको पहले भी बताया गया है कि पद्मावत की भाषा क्या है, वहां भी आपको यही बात आई, ब्रज, अवधी, खड़ी बोली, गुजराती। तो जो पद्मावत की भाषा है वही तो जायसी की भाषा है। जायसी ने तुलसीदास के तरह भाषा बदल कर लिखने का काम नहीं किया, एक ही भाषा में सारी रचनाओं को लिखा है। अर्थात जो पद्मावत की भाषा है वही अखरावट की भाषा है, वही चित्ररेखा की भाषा है, आखिरी कलाम की भाषा है। अर्थात अवधि में उन्होंने लिखा, बी उत्तर सही होगा। त्रिवेणी के रचनाकार का नाम क्या है? यहाँ पर आपको त्रिवेणी के विषय में थोड़ा सा जान लेना है। जायसी पर लिखी गई एक बड़ी महत्वपूर्ण किताब है त्रिवेणी, जिसके लेखक रामचंद्र शुक्ल हैं। उन्होंने त्रिवेणी में तीन कवियों की चर्चा की है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं ऑप्शन में दिया गया है रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद, प्रेमचंद, अज्ञेय। इसका सही उत्तर होगा ए, रामचंद्र शुक्ल की रचना है त्रिवेणी, जिसमें तीन महत्वपूर्ण कवियों की चर्चा की गई है। उसमें एक महत्वपूर्ण मलिक मोहम्मद जायसी भी है। जायसी का बड़ा विशद सूक्ष्म चित्रण किया गया है त्रिवेणी में। प्रथम करबक कहाँ से उद्धृत है? तो प्रथम करबक आपको शुरू में ही बताया गया है, स्तुति खंड से, अर्थात आरंभ से उद्धृत है। तो इसका उत्तर होगा ए। द्वितीय करबक कहाँ से उद्धृत है? द्वितीय करबक पद्मावत के उपसंहार खंड से उद्धृत है, अर्थात उत्तर होगा बी। सुआ किसे कहा गया है? हीरामन तोता, हीरामन कौआ, हीरामन कबूतर, हीरामन बगुला। हीरामन तोता को सुआ कहा गया है, अर्थात ए उत्तर सही होगा। इस तरह आपने वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पर विचार कर लिया। अब हम आगे लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय पर विचार करेंगे। आपकी सुविधा के लिए यहाँ पर आंसर शीट दिया गया है, आप इसके आधार पर वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर पर विचार कर लेंगे, अभ्यास कर लेंगे। कवि ने अपनी एक आंख की तुलना दर्पण से क्यों की है? इसका उत्तर होगा, दर्पण में जैसे लोग अपना रूप देखते हैं, रूप सही है, सुंदर है, इसकी संतुष्टि उन्हें दर्पण से मिलती है। तो इस तरह जैसे दर्पण बड़ा निश्चल निर्मल होता है, पवित्र होता है, लोगों को उसका रूप स्वरूप दिखा देता है, उससे लोगों को संतुष्टि होती है। ठीक इसी तरह कवि ने स्वयं को एक आंख वाला बताया है, लेकिन बड़ा निश्चल निर्मल बताया है। वह जो कहेगा वह बिल्कुल सच कहेगा, इस रूप में कहेगा जिससे कि लोगों के मन में आनंद उत्पन्न हो। इस तरह दर्पण की तरह स्वयं को वह निश्चल निर्मल बताया है। अब दूसरे में है, पहले करबक में कलंक, कांच और कंचन से क्या तात्पर्य है? आपने व्याख्यान में देखा कि कवि ने बताया है कि जब तक कच्चा सोना कोयले के चूल्हे में तप नहीं जाता है, गल कर कुंदन नहीं बन जाता है, तब तक उसके गुण का मूल्य नहीं होता है। तपने के बाद, गलने के बाद जब वह निकलता है तो मूल्यवान हो जाता है। तो इस तरह कलंक का अर्थ कोयला हुआ, कांच का अर्थ कच्चा सोना हुआ और कंचन का अर्थ कुंदन, अर्थात आग में तपा हुआ, गला हुआ, एकदम आग में तप कर निकला हुआ सोना को कंचन कहा गया। इसे दूसरे रूप में भी देखा जा सकता है कि कंचन वैसे व्यक्ति का प्रतीक है जो संघर्ष की आग में तपकर निकलता है। संघर्ष उसे पराजित बार-बार करने का प्रयास करता है, लेकिन वो पराजित नहीं होता है। अकबर इसलिए महान बन गए क्योंकि वह व्यक्ति जीवन भर संघर्ष करता रहा, इस कारण वह आगे चलकर अकबर द ग्रेट बन गया। खैर, यहाँ पर सीधे तौर पर आप माने कि संघर्ष की आग में तपकर आगे बढ़ने वाला व्यक्ति कुंदन बनता है। यह कुंदन संघर्ष की आग में तपकर आगे बढ़ने वाले व्यक्ति का प्रतीक है, कच्चा सामान्य व्यक्ति का प्रतीक है। सामान्य व्यक्ति महान तब बनता है जब वह कोयले कलंक में तपता है। कोयला विरोधी शक्ति संघर्ष का प्रतीक है। पहले करबक में व्यक्त जायसी के आत्मविश्वास का परिचय अपने शब्दों में दें।
यहाँ पर आप देखेंगे कि पहले पद में, पहले करवक में जायसी ने अपने पूर्ण आत्मगौरव का परिचय दिया है। सामान्य तौर पर आदमी कुरूप होने पर एक हीन भावना का शिकार हो जाता है। काला कुरूप होने पर अपमान के कारण वह हीन भावना का शिकार हो जाता है। लेकिन यह कवि काला होने के बाद भी, कुरूप होने के बाद भी हीन भावना का शिकार नहीं रहा, बल्कि एक आत्मगौरव से लबरेज रहा। वह पूरी तरह ये स्पष्ट कर दिया कि संसार में वही व्यक्ति महान होता है जो गुणवान होता है। जो गुणहीन व्यक्ति है वह व्यक्ति कितना सुंदर होगा, समाज में सम्मान नहीं प्राप्त कर सकता है। जो व्यक्ति गुणवान होगा, रूप से वह चाहे जैसा भी हो, वह महान बन ही जाएगा। अर्थात समाज में सम्मान पाने के लिए गुणवान होना जरूरी है। वह तो दर्पण की तरह होता है, निर्मल होता है, पवित्र होता है, सब लोग उसमें अपना रूप देख।